Welcome to PHOST ACADEMY. दोस्तों, हमने railway group D and NTPC के लिए प्रैक्टिस सेट का जो सीरीज स्टार्ट किया था, ये इसका पार्ट सिक्स वीडियो है। दोस्तों, ये वीडियो आपको डेली बेसिक पे शाम को सात बजे मिल रहा है। अगर आपने इस सीरीज़ को देखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन करके रखिए। दोस्तों, इसके पहले बहुत सारे वीडियो अपलोड हो चुके हैं जो कि रेलवे से रिलेटेड है, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। अगर आपने इस वीडियो का pdf प्राप्त करना चाहते हैं तो हमारे Telegram ग्रुप में ज्वाइन कर लीजिए। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। क्वेश्चन नंबर वन, सूर्य की किरणों की तीव्रता मापने वाले उपकरण को क्या कहते हैं? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी यानी कि एक्टियोमीटर। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर टू, हाल ही में कहाँ अटल किसान मजदूर कैंटीन की शुरुआत की गई? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी यानी कि हरियाणा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर थ्री, आवेग किसका माप है? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए यानी कि भार। Next question number four, Filmfare पुरस्कार ट्वेंटी ट्वेंटी में सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री का पुरस्कार किसे मिला है? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी यानी कि Alia Bhatt. Next question number five, प्रकाश का वेग को सर्वप्रथम किसने मापा है? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी यानी कि रोमर। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सिक्स, प्रसिद्ध हॉकी खिलाड़ी रानी रामपाल को ट्वेंटी ट्वेंटी में किस पद्म पुरस्कार से नामित किया गया है? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए यानी कि पद्मश्री। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सेवन, अदिश राशि कौन सा है? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए यानी कि ऊर्जा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर एट, हाल ही में कितने भारतीय पत्रकारों को पुलित्जर पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए यानी कि थ्री। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर नाइन, हाल ही में किसे Lokmanya Tilak national journalism award से सम्मानित किया गया है? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए यानी कि संजय गुप्ता। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर टेन, किसे ग्लोबल बिहार एक्सीलेंस अवार्ड 2019 से सम्मानित किया गया है? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी यानी कि पीयूष जायसवाल। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर इलेवन, जी का इकाई क्या है? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी यानी कि newton metre square per KG square. ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, हाल ही में किसे नृत्य कलानिधि अवार्ड 2019 से सम्मानित किया गया है? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए यानी कि प्रियदर्शिनी गोविंद। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर थर्टीन, हाल ही में किसे इंटरनेशनल अरब फ्रिक्शन अवार्ड 2020 से सम्मानित किया गया है? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी यानी कि अब्दुल वहाब ऐसावी। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फोर्टीन।
हाल ही में किस एयरलाइन को स्वच्छ भारत पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी यानी कि गो एयर। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 15, निम्नलिखित में से कौन सा सदिश राशि है? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी यानी कि संवेग। ठीक है, नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 16, हाल ही में किसे चमेली देवी जैन पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी यानी कि रोहिणी मोहन एंड आरफा शेरवानी। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 17, सिकंदर का घोड़े का नाम क्या था? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी यानी कि बुकाफेला। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 18, वज्जी महाजनपद की राजधानी कहाँ थी? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए यानी कि वैशाली। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 19, पृष्ठ तनाव की बीमा क्या है? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी यानी कि M L T to the power minus two. ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 20, संयुक्त राष्ट्र संघ के चार्टर में कुल अनुच्छेदों की संख्या कितनी है? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी यानी कि 111। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 21, प्याज में गुणसूत्र की संख्या कितनी होती है? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए यानी कि 16। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 22, संसद भवन का उद्घाटन लॉर्ड इरविन द्वारा कब किया गया था? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी यानी कि 1927। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 23, बल का सीजीएस मात्रा क्या है? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी यानी कि डाइन। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 24, हवाई जहाज बनाने के लिए किसका उपयोग किया जाता है? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी यानी कि कार्बन फाइबर। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 25, निम्नलिखित में से कोणीय वेग का इकाई क्या है? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी यानी कि रेडियन पर सेकंड। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 26, निम्नलिखित में से कोणीय वेग की बीमा क्या होता है? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी यानी कि M L T to the power minus one. ठीक है, नेक्स्ट नेक्स्ट सवाल है क्वेश्चन नंबर 27, एक माइक्रोन किसके बराबर होता है? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी यानी कि 0.001 एम एम। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 28, वायरस की खोज किसने की थी? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी यानी कि इवानोवस्की। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 29, भारतीय पशु चिकित्सा संस्थान कहाँ पर स्थित है? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी यानी कि इज्जत नगर। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 30, गोल गुंबज का निर्माण कब हुआ था? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी यानी कि 1660। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 31, 1 केजी राशि का वजन कितना होता है? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी यानी कि 9.8 न्यूटन। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 32, गीता का अंग्रेजी में अनुवाद किसने किया? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी यानी कि विलियम विल्किंस। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 33, भारत में सिविल सेवा का आरंभ किसने किया था? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए यानी कि लॉर्ड कॉर्नवालिस। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 34, भारत में कितने रेलवे जोन है? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी यानी कि 18। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 35, 1 जूल किसके बराबर होता है? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए यानी कि ten to the power seven erg. ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 36, वाटरलू का युद्ध कब हुआ था? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी यानी कि 1815। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 37, दिल्ली का राजधानी का दर्जा किस संविधान संशोधन द्वारा प्राप्त हुआ? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी यानी कि 69 बा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 38, शिवालिक पर्वत का प्राचीन नाम क्या है? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी यानी कि मैनाक पर्वत। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 39, एक बार किसके बराबर होता है? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी यानी कि ten to the power five pascal. ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 40, दोस्तों ये हमारा लास्ट सवाल है। क्वेश्चन नंबर 40 है, ऑल इंडिया ट्रेड यूनियन का स्थापना कब हुआ था? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी यानी कि 1920। ठीक है दोस्तों, आपने कितने आंसर सही किया है कमेंट करके जरूर बताइएगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही साथ बेल आइकन को भी ऑन करें। मिलते हैं अगले वीडियो पर। Thank you.